दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Anup पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपका जो छत्तीसगढ़ में जो हॉस्टल वार्डन की वैकेंसी आई है, इसके कंप्लीट सिलेबस के बारे में और बुक लिस्ट के बारे में कि कौन से सब्जेक्ट के लिए आपको कौन सी बुक पढ़नी चाहिए और आपके सब्जेक्ट में क्या-क्या है, कौन-कौन से टॉपिक्स क्वेश्चन आएंगे, इनके बारे में कंप्लीट जानकारी आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल वाला जो आइकन है उसको ज़रूर दबाइएगा ताकि जब भी हम वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो आपका सिलेबस है उसमें जो पहला भाग है, भाग आ, ठीक है, इसमें आपका आएगा पहले कंप्यूटर। देखिए, पेपर एक ही होगा आपका, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा आपका, ठीक है, डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क्स। तो पहला जो टॉपिक है इसमें आपका है कंप्यूटर। कंप्यूटर के पचास क्वेश्चन आएंगे पचास मार्क्स के लिए। और मेरे हिसाब से सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण जो सेक्शन है वो आपका कंप्यूटर का है। क्यों? क्योंकि इसमें पच्चीस नंबर आपको लाना अनिवार्य है। देखिए, पचास नंबर का आपका पेपर है, ठीक है, इस पचास में से अगर आप पच्चीस से कम स्कोर किए तो आप बाकी सेक्शन में कितना भी स्कोर कर लें आप बाहर हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए मिनिमम पच्चीस नंबर तो आपको इसमें स्कोर करना ही पड़ेगा, इसलिए सबसे ज़्यादा ध्यान भी आपको इसी सेक्शन को देना है, ठीक है। तो कंप्यूटर में आएगा क्या क्या? कंप्यूटर का परिचय पहले पूछेगा, फिर कंप्यूटर का जो उपयोग करते हैं अपन, किस लिए करते हैं, क्या क्या काम होता है कंप्यूटर में, इसके बारे में। फिर कंप्यूटर के जो भाग होते हैं जैसे सीपीयू, आउटपुट, इनपुट, आपका मॉनिटर होता है, माउस होता है, कीबोर्ड होता है, इनसे संबंधित क्वेश्चन। इसके अलावा जो प्रिंटर होता है, तो प्रिंटर के भी कई टाइप होते हैं, तो उन प्रिंटर के बारे में। इसके अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम, ठीक है, जो आपका कॉमर्शियल एवं ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम, इन सब के नाम आपको उनके बारे में थोड़ा डिटेल में जानकारी आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा अगर बात करें वर्ड प्रोसेसर, स्प्रेडशीट, प्रेजेंटेशन के उपयोग, कार्यालय में उपयोग के लायक क्या क्या जानकारी है इसके बारे में। फिर इंटरनेट के बारे में कि इंटरनेट कैसे सर्च करते हैं, कैसे वेब पेज खोलते हैं, इन सब के बारे में आपको जानकारी इंटरनेट के बारे में होनी चाहिए। फिर एंटीवायरस के उपयोग, एंटीवायरस क्यों लगाया जाता है, अगर एंटीवायरस ना लगाएं तो क्या होगा। इसके अलावा एंटीवायरस के बारे में तो सामान्य जानकारी आपको होनी चाहिए। अगर हम आगे बात करें यहाँ पर तो आपको फिर मल्टीमीडिया के उपयोग, देखिए फिर है मल्टीमीडिया के उपयोग, ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट के जो उपयोग करने की जानकारी, फिर जो सी डी डी वी डी होती है उनके बारे में, फिर गूगल होता है, यूट्यूब होता है, ट्विटर होता है, इन सब के जो सर्च इंजन होते हैं अपने क्रोम, इन सब के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको होनी चाहिए। तो कंप्यूटर में आपका बिल्कुल एकदम सामान्य सा जो सिलेबस है वो दिया गया है। तो इसके लिए जो मैं बुक रिकमेंड करूँगा आपको वो बुक है, या तो आप अरिहंत की बुक ले लीजिए, ठीक है। अरिहंत की बुक ले लीजिए कंप्यूटर की, ये बहुत ही पतली और बहुत ही छोटी बुक है। इसके अलावा लूसेंट की बुक आती है, ठीक है। तो आप इनमें से कोई एक ही बुक लें और लेकिन पढ़ें दो से तीन बार उसको। देखिए एक बार पढ़ने से नहीं होगा, आपको दो से तीन बार इसको पढ़ना पड़ेगा बुक को। और बुक छोटी भी है और आप उसको दस से पंद्रह दिन में पढ़ भी सकते हैं पूरा, ठीक है ना। और मेरे ख्याल से अभी एग्ज़ाम में टाइम है, क्योंकि अभी इसका टाइम दिया नहीं गया है आपको, है ना। तो आप कंप्यूटर के लिए ऐसा कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा है वो हम हिंदी, हम बात करते हैं हिंदी के बारे में। तो देखिए हिंदी का जो व्याकरण है पूरा, जैसे कि हम बात करें स्वर, व्यंजन, वर्तनी, लिंग, वचन, कारक, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण, समास, संधि, व्याकरण अशुद्धियाँ, शब्द रचना, शब्द के प्रकार, तत्सम, तद्भव, पर्यायवाची, विलोम, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, इन सबसे जुड़े दस क्वेश्चन आएंगे आपके और दस मार्क्स के लिए, ठीक है। तो अब आपको करना कैसे है इसको, तो देखिए इसके लिए ना, इसके लिए भी लूसेंट की बुक आती है हिंदी की, ठीक है। लूसेंट हिंदी बुक आती है, इसको आप पढ़ सकते हैं। जो जो टॉपिक आपको दिए हैं उनको आप उठा के वहाँ से पढ़ लीजिए, बाकी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कुछ, ठीक है। तो आप हिंदी के लिए ऐसा करेंगे। अब हम बात करते हैं आपका इंग्लिश के लिए। तो देखिए इंग्लिश में लिए ना आपको यूनिट वन फॉर ग्रामर, जो ग्रामर है, number, gender, article, noun, pronoun, ठीक है, आपके adjective, adverb, active voice, passive voice, इसके अलावा डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन, इसके अलावा जो है आपका जो है use of some important preposition, conjunction, इन सब के बारे में जो पूरा ग्रामर है आपका, पार्ट्स ऑफ स्पीच, इनके बारे में जानकारी आपकी होनी चाहिए। फिर antonym, synonyms, one word, spelling error, इन सब के बारे में भी थोड़ी बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए स्पेलिंग एरर और वन वर्ड तो एक दिन में हो नहीं सकता, ठीक है। स्पेलिंग एरर जो है और सिनोनिम्स एंटोनिम्स ये आपका एक दिन में तो हो नहीं सकता। तो इसके लिए आपको रोज़ दो है दस बीस आप उठाइए रोज़, ऐसा करना, रोज़ आपको बीस स्पेलिंग आप पढ़िए, उनकी मतलब समझिए, ऐसे ऐसे करके आप जल्दी से जल्दी याद कर सकते हैं, ठीक है। जिनकी स्पीड अच्छी है वो एक दिन में पचास कर लें, दूसरे दिन फिर पचास कर लें, तो इस प्रकार आप जल्दी जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। इंग्लिश के लिए जो बुक बताऊंगा मैं, वो बुक आपकी क्या है कि आप जो है एस पी बख्शी की बुक आती है, एस पी बख्शी की बुक आती है इंग्लिश की। इस बुक को आप ले सकते हैं। आप जाके दुकान में बोलेंगे कि एस पी बख्शी की इंग्लिश की बुक चाहिए तो मिल जाएगी आपको, ठीक है ना। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो जो हिंदी में समझा के दिया गया है वो बुक है आपकी नीतू मैडम की बुक आती है, नीतू मैम की बुक। इसको बोलेंगे आपकी नीतू मैडम की बुक चाहिए इंग्लिश की तो दे देंगे वहाँ से दुकान में, या फिर आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी बुकें हैं दोनों, आप दोनों में से किसी को भी पढ़ सकते हैं, या तो आप लूसेंट की भी ले सकते हैं, लेकिन लेना केवल आपको एक ही है और वो टॉपिक जो यहाँ पर दिए गए हैं उनको केवल आपको वहाँ से पढ़ना है, ठीक है ना।
नेक्स्ट हमारा टॉपिक जो है वो मैथ है। तो मैथ के ना आपके 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के लिए, ठीक है, 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के लिए। इंग्लिश का भी जो है आपका 10 क्वेश्चन आएंगे 10 मार्क्स के लिए, ठीक है, इंग्लिश के जो बता चुका हूँ मैं, ठीक है ना। तो 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के लिए। तो, तो अब मैथ में ना आपको L C M, H C F, औसत, प्रतिशत, चाल समय दूरी, आपका साधारण ब्याज, लाभ हानि, अनुपात समानुपात, परसेंटेज, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा जो एंगल, लाइन, आपका समतलीय आकृतियाँ जो होती हैं, समलंब चतुर्भुज, यानी चतुर्भुज सभी प्रकार के, आपके पास ठोस की जो मांगे हैं, आयतन, आयतन, घन, घनाभ, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, इन सब के बारे में आपको मैथ में जानकारी होनी चाहिए। तो मैथ में आपके 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के लिए। तो मैथ के लिए आप एक बुक ले सकते हैं, अगर लेना चाहें तो आप ले लीजिए, चाहे एस डी यादव सर की बुक, एस डी यादव, ठीक है, एस डी यादव सर की बुक आती है, या अगर आप इसको ना लेना चाहें तो आप ले सकते हैं R A S Agarwal sir की बुक। दोनों बुक अच्छी हैं, दोनों बुक से आप पढ़ सकते हैं, लेकिन लेना एक ही बुक है ना, लेना आपको एक ही बुक है, इसको आप ले सकते हैं, ठीक है। अब हम अगर आगे बात करें तो आगे है आपका इंडिया जी के। तो देखिए इंडिया जी के में आपको हिस्ट्री पढ़ना है, पूरा पॉलिटी पढ़ना है, भूगोल पढ़ना है, इकोनॉमिक्स पढ़ना है और विज्ञान पढ़ना है। तो देखिए इसके लिए अगर मैं पर्टिकुलर बुक बताऊँ ना, एक इस संविधान के लिए अलग, इसके लिए अलग, अर्थशास्त्र के लिए अलग, भूगोल के लिए अलग, तो ना आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उतना टाइम आपको मिलेगा नहीं। अगर आप इतिहास ही पढ़ने बैठेंगे तो इतिहास आप 4 महीने पढ़ेंगे, 3 महीने आप पॉलिटी पढ़ेंगे, 4 महीने आप अर्थशास्त्र पढ़ेंगे, तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो जो कॉमन बुक है, जो जिसमें शॉर्ट में दिया गया है आपको डिटेल में, देखिए बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं है उस बुक में, शॉर्ट में है, लेकिन आपके काम की सारी चीज़ें हैं, आप उतना भी पढ़ लेंगे तो आपके लिए पर्याप्त रहेगा। तो उसके लिए सबसे जो बुक बेस्ट बुक है वो है आपकी लूसेंट की, ठीक है, लूसेंट की बुक आती है, इसमें सारे टॉपिक जितने हैं पांचों आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो आप लूसेंट से पढ़ लीजिए इसको। अब लूसेंट पढ़ना कैसे है इसके बारे में वीडियो बना दिया गया है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। अब हम अगर आगे बात करें तो समसामयिक घटनाक्रम, खेलकूद और देश विदेश। देखिए अभी आपका एग्ज़ाम डेट आउट नहीं हुआ है, ठीक है। जब भी आपकी एग्ज़ाम डेट आउट हो जाए तो आप ना लास्ट के छः महीने के, जैसे मान लीजिए आपका एग्ज़ाम है जून में, मान लीजिए, ठीक है, जून में आपके एग्ज़ाम है, तो जून से छः महीने पहले तक के जून से छः महीने पहले तक, यानी मान लीजिए जनवरी से जनवरी से मई तक के करंट अफेयर्स आपको एकदम कंठस्थ होने चाहिए, आपको पूरा याद होना चाहिए, ठीक है ना। देखिए रटना पड़ता है, कुछ चीज़ें रटनी पड़ती हैं, कुछ चीज़ें समझनी पड़ती हैं, तो इसको आप रट सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको रटना पड़ेगा करंट अफेयर्स जून तक का, है ना, तो, तो ही आप इसमें ठीक अच्छे से स्कोर कर सकते हैं करंट अफेयर्स में, क्योंकि पंद्रह क्वेश्चन आएंगे तो पंद्रह में अगर सात, सात आठ भी कर लिए तो आपके लिए बहुत होगा, ठीक है। पंद्रह में से दस, दस से ज़्यादा करना बहुत मुश्किल है, लेकिन आप सात आठ कर सकते हैं, ठीक है ना। और खेल वेल सब उसी में आ जाता है ना, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी। देखिए यहाँ पर आपसे बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस मार्क्स के। देखिए छत्तीसगढ़ का वेटेज यहाँ पर कम कर दिया गया है, है ना। बीस क्वेश्चन बीस और बीस मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे आपसे। तो देखिए अब इसके लिए देखिए छत्तीसगढ़ के लिए नो डाउट सबसे बेहतरीन बुक है एच आर पटेल सर की बुक, ठीक है। एच आर पटेल सर की बुक, जो हरिराम पटेल सर की बुक आती है, ये बुक सबसे बेहतरीन है छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी छत्तीसगढ़ के जीएस के लिए। लेकिन ये बुक मोटी भी है, आपको पता होगा। तो अगर आपके पास इसका कोई सोर्स है जिससे आप कर सकते हैं और वो बुक पतली है, या जिस बुक से आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं, तो आप उसको कर लीजिए। और अगर आप इस बुक को करने में सक्षम हैं तो ये बुक कर लीजिए, ठीक है। और अगर आपके पास इसका कोई सब्सटीट्यूट है तो आप वहाँ से इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारा है बाल मनोविज्ञान। तो देखिए बाल मनोविज्ञान के लिए ना मुझे नहीं लगता कि आपको कोई विशेष बुक फॉलो करनी चाहिए। अब बाल मनोविज्ञान के बारे में ये जनरल सेंस अगर आपका ठीक है तो आप वहाँ से कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन आप इसके लिए थोड़ा बहुत यूट्यूब का सहारा ले सकते हैं। अगर यूट्यूब में किसी ने पढ़ाया, किसी ने बताया होगा, तो आप इसका जो है सहारा वहीं से ले सकते हैं, है ना। तो आप लोग जितना बता चुका हूँ सारा सब्जेक्ट का कि कौन से सब्जेक्ट को कौन सी बुक से पढ़ना है और क्या-क्या कहाँ से पढ़ना है, इन सब के बारे में जानकारी आपको दे दी गई है, ठीक है ना। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क्स, तो आप इस प्रकार इसकी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, है ना। अपने दोस्तों से शेयर करें जो इस वैकेंसी के लिए फॉर्म भर रहे हैं या जिनको ज़रूरत है, ठीक है ना। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी किया कीजिए, ठीक है। और जो बेल वाला आइकन है उसको दबाइए ताकि जब भी हम वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। धन्यवाद।